नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S government exam prep. दोस्तों आज हम लोग डेली Current Affairs में चर्चा करेंगे 23 दिसंबर 2020 के समाचार पत्रों में से, जो कि आपके आगामी परीक्षाएं, चाहे वह सीएचएसएल की हो, सीजीएल की हो, combined graduate level, CPO SI, Delhi police, Bihar SI, UP SI, लगभग सभी परीक्षाओं के लिए लाभदायक सिद्ध होगी। साथ साथ इसके साथ साथ स्टेट सर्विसेज में भी यह मदद करेगी। तो आइए दोस्तों एक एक करके चर्चा करते हैं। आज के राष्ट्रीय मामलों में पहली खबर है, PM Modi releases postal stamp as part of AMU's centenary celebration. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के शताब्दी समारोह में हिस्सा लिया। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के शताब्दी वर्ष समारोह में उन्होंने विशेष रूप से विश्वविद्यालय की छवियों वाला एक डाक टिकट जारी किया है। तब देखिए यहीं से आपका प्रश्न स्टार्ट हो जाता है। कैसे प्रश्न बनेगा कि अभी हाल ही में हमारे देश के प्रधानमंत्री ने किस यूनिवर्सिटी के शताब्दी वर्ष पर डाक टिकट जारी किया, तो यह महत्वपूर्ण हो जाता है बिंदु, इसे ध्यान रखेंगे। और इस टिकट में नए शताब्दी द्वार का फोटो है और साथ ही पुराने स्ट्रेची हॉल का भी फोटो है। तो कोरोना वायरस के चलते वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए शताब्दी समारोह में शामिल हुए प्रधानमंत्री मोदी ने कार्यक्रम को भी संबोधित किया। और इसके साथ साथ शिक्षा मंत्री भी रमेश पोखरियाल निशंक जी हैं। तो बीते 100 वर्षों में एएमयू के दुनिया के कई देशों से भारत के संबंधों को सशक्त करने का भी काम किया है। और उर्दू, अरबी और फारसी भाषा में यहाँ जो रिसर्च होती है, इससे इस्लामिक साहित्य पर जो रिसर्च होती है वो समूचे इस्लामिक वर्ल्ड के साथ भारत के सांस्कृतिक रिश्तों को नई ऊर्जा देती है। तो यह, यह कह सकते हैं इसको महत्वपूर्ण उन्होंने भी व्याख्यान दिया, हमारे देश के प्रधानमंत्री ने भी कहा और हमारे शिक्षा मंत्री ने और वहां के वाइस चांसलर ने। दोस्तों अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय, इसकी स्थापना 1920 में, याद रखेंगे, सर सैयद अहमद खान द्वारा की गई थी। 1921 में भारतीय संसद के एक अधिनियम के माध्यम से केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा दिया गया। कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय की तर्ज पर ब्रिटिश राज के समय बनाया गया यह पहला उच्च शिक्षण संस्थान था। मूलतः यह मुस्लिम एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज था, जिसे महान मुस्लिम समाज सुधारक सर सैयद अहमद खान द्वारा स्थापित किया गया था। कई प्रमुख मुस्लिम नेताओं, उर्दू लेखकों और उपमहाद्वीप के विद्वानों ने विश्वविद्यालय से स्नातक की उपाधि प्राप्त की थी। तो दोस्तों अलीगढ़ मुस-, मुस्लिम विश्वविद्यालय में शिक्षा के पारंपरिक और आधुनिक शाखा में 250 से अधिक पाठ्यक्रम पढ़ाए जाते हैं। इसमें अपने समय के महान समाज सुधारक सर सैयद अहमद खान ने आधुनिक शिक्षा की आवश्यकता को महसूस किया और 1875 में एक स्कूल शुरू किया, जो बाद में मुस्लिम एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज और अंततः 1920 में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय बना। तो इसे ध्यान रखेंगे दोस्तों, यह काफी महत्व, यहाँ से बहुत चर्चित हस्तियां रही हैं। डॉक्टर जाकिर हुसैन, खान अब्दुल गफ्फार खां, जिन्हें भारत रत्न दोनों को मिला है, पद्म विभूषण प्राप्तकर्ता भी रहे हैं, हाफिज मोहम्मद इब्राहिम, आवेज सिद्दीकी, प्रोफेसर राजा राव, ए आर किदवई, ऐसे लोग यहाँ से पढ़ के निकले हैं। इसी तरह से अली सरदार जाफरी, जिन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है, कुर्रतुल ऐन हैदर और प्रोफेसर शहरयार, इन सबको ज्ञानपीठ मिल चुका है। तो ये सब लोग यहाँ से शिक्षा ग्रहण किए हुए हैं। तो ये प्रमुख व्यक्तित्व रहे हैं। साहेब सिंह वर्मा दिल्ली के मुख्य पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं, ध्यानचंद, मुश्ताक अली, लाला अमरनाथ, ये सब यहाँ के इस विश्वविद्यालय के व्यक्तित्व रहे हैं। तो ये काफी महत्वपूर्ण है खबर। अगला जो महत्वपूर्ण खबर है, 17 lakh people died due to air pollution in year 2019। दोस्तों रिपोर्ट आई है और वह रिपोर्ट किसने दी है, जारी की है? लैंसेट प्लेनेटरी हेल्थ रिपोर्ट ने दावा किया है कि वर्ष 2019 में वायु प्रदूषण के कारण 17 लाख लोगों की मृत्यु हुई है। The India state level disease burden initiative नाम की यह रिपोर्ट जो इसमें दो तरीके से है, इंडोर आउटडोर, यानी भीतरी और बाहरी स्रोतों से होने वाले वायु प्रदूषण के स्वास्थ्य और आर्थिक प्रभावों का इसमें आकलन किया गया है। एक तरफ सरकारें लगातार वायु प्रदूषण से होने वाली मौतों को नकार रही हैं, तो दूसरी तरफ अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य संबंधी रिपोर्ट में वायु प्रदूषण को मृत्यु का एक बड़ा कारक बताया जा रहा है। तो दोस्तों इसमें 21 दिसंबर 2020 को जारी नवीनतम रिपोर्ट में कहा गया है कि वर्ष 2019 में भारत में 17 लाख मौतें वायु प्रदूषण के कारण हुई, जो कि देश में होने वाली कुल मौतों का 18 फीसदी है। तो यह आंकड़ा काफी हैरतअंगेज है, ध्यान रखेंगे दोस्तों। तो इस रिपोर्ट में भारत के लिए कह सकते हैं कि अच्छी और बुरी दोनों खबरें हैं। अच्छी खबर यह है कि घर से होने वाला या भीतरी वायु यानी इंडोर जो एयर पोल्यूशन है कम लोगों को मार रहा है। यदि पिछले दो दशक में देखा जाए तो 1990 से 2019 की रिपोर्ट से अगर मिलान करें तो घरों में वायु प्रदूषण के कारण मृत्यु दर में 64% का डिक्रीज हुआ है, कमी हुई है। और दोस्तों बुरी खबर यह है कि जो आउटडोर यानी बाहरी वायु प्रदूषण या परिवेशी वायु प्रदूषण न केवल बढ़ रहा है बल्कि अधिक भारतीयों को भी मार रहा है। तो इसमें 115 फीसदी, सोचिए यहां 64 की जो है फीसदी घटा है तो 115 फीसदी आउटडोर जो एयर पोल्यूशन है वो बढ़ा है दोस्तों। जैसे पराली है, मोटर वाहन उद्योग है, इन सब की वजह से बहुत ज्यादा मात्रा में बढ़ा है। तो वायु प्रदूषण से होने वाली मौतों और रुग्णता के कारण भारत ने सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी, ग्रास डोमेस्टिक प्रोडक्ट का 1.4% खो दिया है। यह रुपए के बराबर अब जैसे देखिए मौद्रिक अवधि में यानी 2,60,000 करोड़ रुपए या 2020-21 के लिए केंद्रीय बजट में स्वास्थ्य सेवा के लिए आवंटन का यह चार गुना अधिक है। तो वायु प्रदूषण के कारण होने वाली फेफड़ों की बीमारियों में सबसे ज्यादा हिस्सेदारी है, ये ध्यान रखना, यानी 36.6% कुल आर्थिक नुकसान में हुआ है। तो वायु प्रदूषण के कारण प्रति व्यक्ति आर्थिक नुकसान के आधार पर अगर बात की जाए तो दिल्ली में सर्वाधिक प्रति व्यक्ति आर्थिक नुकसान हुआ है, यानी Delhi has the highest per capita economic loss in 2019 based on per capita economic loss due to air pollution, यह स्टडी के आधार पर कहा जा रहा है। इसी तरह से दोस्तों अध्ययन के मुताबिक वायु प्रदूषण के कारण उत्तरी और मध्य भारत के राज्यों में, जिसमें जैसे सबसे ज्यादा जो नुकसान हुआ है उत्तर प्रदेश का, ये ध्यान रखेंगे आंकड़ा 2.2% जीडीपी का, इसी तरह बिहार का 2% जीडीपी का आर्थिक नुकसान रहा है। दोस्तों बाहरी जो पर्टिकुलर मैटर प्रदूषण के कारण होने वाले रुग्णता और समय पूर्व होने वाली मौतों के कारण आउटपुट की क्षति से आर्थिक नुकसान की रेंज जहां सबसे छोटा राज्य पूर्वोत्तर राज्य अरुणाचल प्रदेश रहा है, वहीं उत्तर भारत में उत्तर प्रदेश का प्रथम स्थान है। इसी तरह से इंडोर वायु प्रदूषण के कारण होने वाला आर्थिक नुकसान, यानी गोवा में 7.6 मिलियन डॉलर का कम से कम नुकसान हुआ था, वहीं उत्तर प्रदेश का 1829.6 मिलियन डॉलर का नुकसान हुआ है, जो देश में सबसे अधिक है। तो इंडोर आउटडोर दोनों में उत्तर प्रदेश का ही स्थान है। दोस्तों इस रिपोर्ट में एक और बहुत महत्वपूर्ण एक कह सकते हैं अच्छी खबर है, और हमारे देश के महानिदेशक बलराम भार्गव ने भी कहा कि उसमें यह चर्चा की गई है कि प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, उन्नत चूल्हा अभियान जैसी विभिन्न सरकारी योजनाओं ने देश में घरेलू वायु प्रदूषण कम करने में मदद की है। जो 64% गिरावट देखी गई है उसके पीछे इन योजनाओं का बहुत बड़ा योगदान है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि सरकार हमारी भारत इस पर बहुत ही अहम पहल कर रहा है। तो यह काफी महत्वपूर्ण है, आंकड़ा आधारित है, इसे ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं अंतर्राष्ट्रीय मामलों में। अंतर्राष्ट्रीय मामलों में पहली खबर है, काफी महत्वपूर्ण खबर है, study on Jain Hinduism in American university. दोस्तों अमेरिका की यूनिवर्सिटी है कैलिफोर्निया, यानी California state of university Fresno, याद रखना, जहां पर जैन और हिंदू धर्म की एक पीठ की स्थापना की गई है। इस पीठ के माध्यम से जैन धर्म और हिंदू धर्म के अध्ययन के लिए कई कार्यक्रम शुरू किए जाएंगे। दो दर्जन भारतीय अमेरिकी परिवारों के सहयोग से स्थापित की गई पीठ में फिलॉसफी यानी दर्शन शास्त्र विभाग यानी फिलॉसफी डिपार्टमेंट में धार्मिक अध्ययन का हिस्सा होगा और पीठ की स्थापना 2021 के शुरू में हो जाएगी और इसका अंतरिम अध्यक्ष हिंदू और जैन धर्म दोनों के विशेषज्ञ को नियुक्त किया जाएगा। तो जैन हिंदू समुदाय और यूनिवर्सिटी के संयुक्त प्रयासों से वर्तमान और भावी पीढ़ी को अहिंसा, धर्म, न्याय और दर्शन का जैन हिंदू धर्मों के संदर्भ में अध्ययन करने का मौका मिलेगा। और पीठ के समर्थक और जैन धर्म के अनुयायी ने कहा है कि इससे हम Mahatma Gandhi, Martin Luther King के अहिंसा के सिद्धांतों का भी अध्ययन कर विश्व को उनको आगे बढ़ाएंगे। तो इस तरह से यूनिवर्सिटी के अध्यक्ष जोसेफ आई कैस्ट्रो ने कहा, जैन और हिंदू समुदाय की भागीदारी शुरू होने से इसका लाभ संस्थान को भी मिलेगा। तो अब देखिए यहां पर प्रश्न कैसे बनेगा कि हाल ही में अमेरिका की किस यूनिवर्सिटी में हिंदू और जैन धर्म पर स्थापित एक पीठ स्थापित किया जा रहा है, चार यूनिवर्सिटी के नाम दे देगा। तो ऐसे प्रश्न बनेगा। अब बढ़ते हैं GDP spend on defence matters. दोस्तों दुनिया के देशों के सैन्य खर्चों पर, यह भी फैक्चुअल है, याद रखिएगा आंकड़े, तो नजर रखने वाली संस्था है सिप्री, सुना होगा, Stockholm International Peace Research Institute. SIPRI ने एक रिपोर्ट तैयार की है जिसमें हम यह जान सकते हैं कि शक्तिशाली मुल्क अपनी सैन्य शक्ति और साजो सामान पर कितना खर्च करते हैं। तो सिप्री की रिपोर्ट के अनुसार भारत अपनी जीडीपी का 2 पॉइंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, 2.4 फीसदी सैन्य बजट पर खर्च करता है। रिपोर्ट के मुताबिक 2019 में कुल सैन्य खर्च 3.6 फीसदी यानी 3.6% बढ़ा है और यह 1988 से अब तक अपने अधिकतम स्तर पर पहुंच चुका है। वहीं सऊदी अरब अपने जीडीपी का आठ प्रतिशत, एट फीसदी वह खर्च करता है। हालांकि बीते साल के मुकाबले सऊदी अरब ने अपने सैन्य खर्च में कमी की है। सऊदी अरब ने सैन्य शक्ति पर कुल 61.9 बिलियन डॉलर खर्च किए हैं। दोस्तों वहीं अमेरिका ने 2010 से 17 में कमी आई है, लेकिन 2018-19 में इन्होंने भी अपना बजट बढ़ाया है। तो अमेरिका का कुल सैन्य खर्च 732 बिलियन डॉलर है, यानी 732 अरब डॉलर है, जो अमेरिका की जीडीपी का 3.4% है। वहीं रूस ने भी आर्म फोर्स के खर्चों में बढ़ोतरी की है। रूस की बढ़ोतरी 3.9 फीसदी है, जबकि जर्मनी की 1.3% है। यह ध्यान रखेंगे। और यह भी आंकड़ा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यानी भारत दुनिया में सबसे ज्यादा हथियार खरीदता है, यानी India buys the highest number of weapons in the world 1990 से लेकर 2019 तक के बीच का। और सेकंड पे कौन रहा है? दूसरे नंबर पे चीन है, इसके बाद सऊदी अरब है। वहीं हथियारों के निर्यात में भारत का स्थान जो है 38 रैंक है। भारत से म्यांमार, श्रीलंका, मॉरिशस जैसे मुल्क हथियार खरीदते हैं। वहीं अमेरिका दुनिया का सबसे अधिक हथियार सप्लाई करता है। वहीं हथियारों के निर्यात के मामले में रूस दूसरे नंबर पर है। दुनिया भर में अमेरिका की हथियारों के निर्यात करने के मामले में 36% हिस्सेदारी है दोस्तों। तो इस तरह से 2015 से 19 के दौरान अमेरिका ने 96 देशों को हथियार भेजे हैं। अमेरिका के आधे से अधिक हथियारों का निर्यात मध्य एशिया यानी मिडिल एशिया एंड खाड़ी देशों को हुआ है। तो ये भी काफी महत्वपूर्ण आंकड़े हैं, इन्हें ध्यान रखना, अक्सर आप लोग परीक्षाओं में आ जाते हैं। अब बढ़ते हैं समाचारों में विभिन्न राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय व्यक्तित्व की। Two more Indian in Biden's team. दोस्तों, हम अमेरिका के राष्ट्रपति जो नवनियुक्त राष्ट्रपति हैं, forty six president of America Joseph Biden. तो जोसेफ बाइडेन की टीम में दो और भारतीय, यहाँ पर आप देख रहे हैं दो लोगों का चित्र दिख रहा है और इसमें यह दोनों लोग हैं, एक हैं विनय रेड्डी, यह विनय को प्रेसिडेंशियल स्पीच राइटिंग का डायरेक्टर बनाया गया है। इसी तरह से प्रेसिडेंशियल पर्सनल यानी कार्मिक विभाग में भारत के ही गौतम राघवन को डिप्टी डायरेक्टर बनाया गया है। तो दोस्तों, इस तरह से बाइडेन की टीम में अब तक कुल भारतीय मूल के आठ बड़ी जिम्मेदारी मिली है। जैसे विवेक मूर्ति ने यूएस सर्जन जनरल नॉमिनेट किया गया है, अतुल गावंडे और सेलिन गाउंडर को कोरोना वायरस टास्क फोर्स में शामिल किया गया है, नीरा टंडन को office of the management and budget lead के लिए नामित किया गया है, वेदांत पटेल को व्हाइट हाउस के असिस्टेंट प्रेस सेक्रेटरी बनाया गया है, ये बता चुका हूं। माला आदित्य को फर्स्ट लेडी जिल बाइडेन का पॉलिसी डायरेक्टर बनाया गया है। इस तरह से, और यहीं पर आप देख सकते हैं हमने दिया हुआ है यह गौतम राघवन कौन है। गौतम राघवन का जन्म भारत में हुआ था, उन्होंने स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन किया था। राघवन बाइडेन हैरिस ट्रांजिशन में deputy head of presidential appointment के तौर पर काम कर चुके हैं। इसके पहले वह यूएस के चीफ ऑफ स्टाफ रहे हैं। यहां पर इंग्लिश में दिया है और यह हिंदी में पॉइंट्स दिया है। इसी तरह से याद रखना विनय रेड्डी साहब भी यह बाइडेन हैरिस ट्रांजिशन के दौरान स्पीच राइटर रहे हैं। इलेक्शन कैंपेन के दौरान जो बाइडेन और कमला हैरिस के सीनियर एडवाइजर और स्पीच राइटर रहे हैं। तो ये सारे पॉइंट दिए हैं, इन्हें जरूर देखिएगा दोस्तों। अब बढ़ते हैं पुस्तकें एवं पुरस्कारों में। आज भी हम लोग चर्चा करेंगे पुरस्कारों की। दोस्तों, पुर्तगाल के दिग्गज स्ट्राइकर क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने मोनाको में साल का गोल्डन फुट अवार्ड, यह ध्यान रखेंगे, गोल्डन फुट अवार्ड 2020 किसको मिला है? क्रिस्टियानो रोनाल्डो को। दोस्तों, इस सत्र में शानदार प्रदर्शन के लिए उन्हें दिया गया है। उन्होंने पिछले सत्र में Serie A, Champions League, Italian Cup, Super Cup को मिलाकर 46 मैच में 36 7 गोल दागे हैं। वहीं इस सत्र में उन्होंने 9 सीरी ए मैच में 12 गोल और 4 चैंपियंस लीग में 4 गोल दागे हैं। दोस्तों, रोनाल्डो के प्रतिद्वंदी बार्सिलोना के सुपर स्ट्राइकर लियोन मेसी का नाम तो सुना होगा। अभी तक यह पुरस्कार वह नहीं जीत चुके हैं। गोल्डन फुट पुरस्कार केवल उन खिलाड़ियों को दिया जाता है जिनकी उम्र कम से कम 28 साल हो और वह वर्तमान में भी फुटबॉल खेल रहे हों। यह पुरस्कार किसी खिलाड़ी को उसके कैरियर में सिर्फ एक बार मिलता है। तो अभी लियोनेल मेसी को नहीं मिला है, क्रिस्टियानो रोनाल्डो को यह मिल गया। तो रोनाल्डो ने अपने निजी जीवन में फुटबॉल से जुड़े तमाम अवार्ड अपने नाम किए हैं। 5 वे ये कह सकते हैं ना, पांच बार वे बैलन डीओर यानी FIFA player of the year अपने नाम कर चुके हैं। उनसे ज्यादा सिर्फ मैसी ही हैं यह पुरस्कार जीतने में सफल हुए हैं। ये तो अगला हम बढ़ते हैं एटीपी अवार्ड फॉर 220, जोकोविच, फेडरर, नडाल एंड तियाफे, चारों लोगों को और भी इसमें कैटेगरीज है, ये ध्यान रखेंगे। तो एटीपी 2020 का अवार्ड जैसे जोकोविच को, जोकोविच ने रिकॉर्ड की बराबरी करते हुए छठी बार साल का अंत का नंबर एक खिलाड़ी यानी वर्ल्ड नंबर वन एटीपी का जो खिलाड़ी रहे हैं नोवाक जोकोविच रहे हैं। अमेरिकी open champion Mate Pavic and Bruno Soares की जोड़ी युगल में नंबर एक रही है। इस साल सिर्फ छह एकल मुकाबले खेलने वाले रोजर फेडरर एकल वर्ग में प्रशंसकों के सबसे पसंदीदा खिलाड़ी, और ये दोस्तों याद रखिएगा लगातार 18वें साल इस पुरस्कार के लिए इन्हें चुना गया है। इसी तरह से राफेल नडाल जो कि रोला गैरा के मैदान का इनको बादशाह कहा जाता है दोस्तों, तेरहवां खिताब जीतने के बाद तीसरे साल और कुल चौथी बार स्टीफन एडबर्ग खेल भावना पुरस्कार इनको मिला है, क्या एटीपी के तहत ही दिया जाता है। इसी तरह से देखिए यहां पर स्पेन के 17 साल के कार्लोस अल्कारेज को साल का उभरता यानी इमर्जिंग प्लेयर चुना गया है। उन्होंने तीन चैलेंजर खिताब जीते हैं। इसी तरह से फ्रांसिस तियाफोई को उनके सामाजिक गतिविधि के लिए आर्थर एस ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड दिया गया है। इसी तरह से वासेक पोस्पिसिल को दो हज़ार नाइनटीन, 2019 में यानी 2019 में पीठ की सर्जरी के बाद सर्वश्रेष्ठ वापसी करने यानी कमबैक सर्जरी के बाद इनको खिलाड़ी चुना गया है। तो यह अलग-अलग कैटेगरीज में इन सारे खिलाड़ियों को चुना गया है। तो ध्यान रखेंगे दोस्तों, आज दोनों पुरस्कार संबंधित खेल से ही संबंधित हैं। अब बढ़ते हैं खेल समाचारों में। Sports ministry inaugurate Khelo India centre of excellence. दोस्तों खेल मंत्री का यहाँ पिक्चर दिख रहा है, किरण रिजिजू अरुणाचल प्रदेश से आते हैं, सांसद हैं। खेल मंत्री किरण रिजिजू ने मंगलवार को आठ खेलो इंडिया राज्य उत्कृष्टता केंद्रों का ऑनलाइन उद्घाटन किया। और ये कौन-कौन से हैं? नागालैंड में है, कर्नाटक में है, अरुणाचल प्रदेश में, मणिपुर में, मिजोरम में, उड़ीसा में, केरल में और तेलंगाना में खोला गया। तो उन्होंने ये कहा कि खेलो इंडिया एक ऐसा ब्रांड है जिसका हिस्सा हर कोई बनना चाहता है। उन्होंने कहा कि खेलो इंडिया खेल देश का सबसे लोकप्रिय खेल प्रोग्राम या योजना है। खेल मंत्री ने आगे भी कहा, केंद्र सरकार भारत में खेल संस्कृति विकसित करना चाहती है और भारत में खेलों को जीवन और संस्कृति का जरिया बनाना चाहिए, उन्होंने ऐसा कहा। दोस्तों ये खेलो इंडिया कार्यक्रम जो है यह आरंभ किया गया देश में खेल की स्थिति व स्तर में सुधार करने के उद्देश्य से, यानी देश में खेलों को बढ़ावा देने और नई प्रतिभाओं को तलाशने के उद्देश्य से भारत सरकार द्वारा राजीव गांधी खेल योजना, ध्यान रखिएगा, शहरी खेल संरचना योजना और प्रतिभा खोज योजना, यानी तीन योजनाओं को मिलाकर इसके स्थान पर खेलो इंडिया योजना पेश की गई है। तो ध्यान रखेंगे इसके महत्वपूर्ण पहलू यही है कि इस कार्य, इस खेल कार्यक्रम को व्यक्तिगत विकास, सामुदायिक विकास, आर्थिक विकास और राष्ट्रीय विकास के लिए एक उपकरण के रूप में इस्तेमाल किया जाएगा दोस्तों। और चुनिंदा खेलों में प्रतिवर्ष 1000 प्रतिभावान युवा खिलाड़ियों को यह कवर करेगी। इस योजना के तहत चुने हुए हर एथलीट को सालाना तौर पर 5 लाख रुपए की छात्रवृत्ति और 8 साल तक लगातार मिलेगी। इस कार्यक्रम का लक्ष्य देश में 20 विश्वविद्यालयों को खेल की उत्कृष्टता केंद्र के रूप में बढ़ावा देना है। तो ये सारी पॉइंट इसमें ध्यान रखने, इस योजना के आवेदन के लिए 8 से 12 वर्ष के बीच होनी चाहिए उम्र। यह जो है इस कार्यक्रम के तहत 10 से 18 साल आयु वर्ग के करीब 20 करोड़ बच्चों को राष्ट्रीय शारीरिक फिटनेस अभियान में शामिल किया जाएगा। इस योजना में आवेदन करने के लिए खेल में भाग लेने वाला होना चाहिए। तो इस तरह से यह काफी महत्वपूर्ण कार्यक्रम है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की ओर, India versus Australia boxing day test. दोस्तों ये तो है क्रिकेट का खेल और इसमें बॉक्सिंग की बात आ रही है, तो आइए देखते हैं। इसीलिए थोड़ा सा यह इंटरेस्टिंग है, इसीलिए यह टॉपिक ले लिया है। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच 4 टेस्ट की सीरीज का दूसरा मैच 26 दिसंबर से मेलबर्न में खेला जाएगा। यह बॉक्सिंग डे टेस्ट होगा, ध्यान रखेंगे। तो क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया ने कहा है इस मुकाबले में जो प्लेयर ऑफ द मैच होगा, प्लेयर ऑफ द मैच को मुलाग मेडल दिया जाएगा। देखिए ये नई बात आई है, यानी ये 4 टेस्ट मैचों की जो श्रृंखला है, दूसरा टेस्ट मैच जिसे क्या कहा जा रहा है, कहा जा रहा है बॉक्सिंग डे टेस्ट कहा जा रहा है। तो थोड़ा सा अलग हो गया, इसलिए हमने इस खबर को लिया है, तो ध्यान रखेंगे। तो इसमें जो मैन ऑफ द मैच पाएगा उसको मुलाग मेडल कहेंगे। ये देखिए मेडल बनाया भी गया है, मुलाग मेडल तैयार किया गया है। इसमें 1868 में पहली बार विदेशी दौरे पर जाने वाले ऑस्ट्रेलियाई टीम का फोटो लगा है इस मेडल पर दोस्तों। तो ये ध्यान रखेंगे, यह नाम एक सौ बावन साल पहले ऑस्ट्रेलियाई कप्तान रहे जॉनी मुलाग के नाम पर रखा गया है। मुलाग 1868 में पहली बार विदेश दौरे पर जाने वाली ऑस्ट्रेलियाई टीम के कप्तान थे और टीम का यह इंग्लैंड दौरा था दोस्तों। तो यह काफी इंटरेस्टिंग और मतलब कह सकते हैं एक कह सकते हैं कि चर्चित खबर है। तो मुलाग ने 1866 में मे-, मेलबॉर्न क्रिकेट ग्राउंड पर एक बॉक्सिंग डे टेस्ट भी खेला था। तो दोस्तों सीरीज का पहला मैच एडिलेड में डे नाइट खेला गया था, जिसमें भारत को 8 विकेट से शिकस्त देकर ऑस्ट्रेलिया 1-0 से बढ़त बना लिया। इसी में भारत ने रिकॉर्ड बनाया था 36 रन का। तो दोस्तों बॉक्सिंग डे इसको क्यों कहा गया? तो हर साल जो 26 दिसंबर से 30 दिसंबर के बीच होने वाले मैच को बॉक्सिंग डे टेस्ट कहा जाता है। यह ध्यान रखेंगे दोस्तों, बॉक्सिंग डे वास्तव में क्रिसमस बॉक्स यानी क्रिसमस गिफ्ट से बना शब्द है। तो क्रिसमस के अगले दिन ज्यादातर देशों में छुट्टी होती है, इस दिन क्रिसमस बॉक्स गिफ्ट करने का भी रिवाज है, तो इसीलिए इसको बॉक्सिंग डे टेस्ट रखा गया है। यानी चार मैचों की श्रृंखला में दूसरे मैच को क्या रखा गया है? बॉक्सिंग डे टेस्ट। याद रखेंगे बच्चों। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट महत्वपूर्ण दिवस में, तो किसान दिवस की बात करेंगे। चौधरी चरण सिंह का नाम तुरंत आता। इस दिन देश के पांचवें प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह, दोस्तों यह कभी संसद के सेशन में भाग नहीं लिए थे, सत्र में भाग नहीं लिए थे, कि जयंती के रूप में मनाया जाता है। इनका जन्म 23 दिसंबर 1902 को हापुड़ में हुआ था। इन्होंने अपने कार्यकाल में किसान के जीवन को बेहतर बनाने के लिए कई प्रयास किए थे। इसके साथ ही कई कृषि बिल भी पारित कराए। इसलिए साल 2000, ये पॉइंट इसमें बहुत महत्वपूर्ण है, 2001 से हर साल 23 दिसंबर को राष्ट्रीय किसान दिवस यानी नेशनल फार्मर डे या नेशनल किसान दिवस मनाया जाता, राष्ट्रीय किसान दिवस मनाया जाता है। तो चौधरी चरण सिंह ने 1979 से, यानी जुलाई 79 से जनवरी 1980 तक भारत के प्रधानमंत्री के रूप में काम किया था। इस दौरान उन्होंने किसानों के जीवन और उनकी स्थितियों को बेहतर बनाने के लिए नीतियों का एक समूह बनाया था। चौधरी चरण सिंह ने कृषि क्षेत्र के लिए बिल भी पेश कराए किए थे। यही कारण है कि उनको आज भी हमारे किसान भाई याद करते हैं। आज देख रहे हैं किसान बिल आंदोलन चल रहा है, सब वही चौधरी चरण सिंह की फोटो लगाए आंदोलन में लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं। अब बढ़ते हैं let us talk about some important fact में। आज बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही सरल टॉपिक लिया है। देखिए इसमें आ गया है ना समाधि स्थल, यानी इन लोगों के जो समाधि स्थल, जैसे महान पुरुष महात्मा गांधी, महापुरुषों की समाधि है इसमें, जैसे शक्ति स्थल इंदिरा गांधी, आप लोगों ने देखिए वो शक्तिशाली महिला के रूप में जानी जाती हैं। भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री, यह तीन बार प्रधानमंत्री रही हैं। चौथी बार के कार्यकाल में इनकी हत्या कर दी गई थी। दिल्ली में ही स्थित इनका यह समाधि स्थल है जिसका नाम है शक्ति स्थल। और समता स्थल बाबू जगजीवन राम का है। दोस्तों यह 32 वर्ष तक कैबिनेट मंत्री रहे थे, यानी सबसे अधिक समय तक कैबिनेट मंत्री रहने वाले यह शख्स हैं। इनके बाबू जगजीवन राम, उन्हीं की बेटी हैं, याद रखिएगा मीरा कुमार, जो पहली महिला लोकसभा स्पीकर बनी थी। ध्यान रखेंगे दोस्तों। तो जगजीवन राम का समाधि स्थल है, यह भी दिल्ली में है और यह भारत के उप प्रधानमंत्री भी रहे हैं दोस्तों। तीसरा है वीर भूमि, ये राजीव गांधी का, राजीव गांधी का है। जब 1984 में इंदिरा गांधी की हत्या कर दी गई तो उसके बाद राजीव गांधी को प्रधानमंत्री बनाया गया था। दोस्तों 89 के आम चुनाव में कांग्रेस की हार हुई। 91 के आम चुनाव के दौरान तमिलनाडु श्री पेरम्बदूर में एक भयंकर विस्फोट में राजीव गांधी की मृत्यु हो गई थी और वीरभूमि श्री राजीव गांधी के समाधि स्थल है, ये भी दिल्ली में है। विजय घाट लाल बहादुर शास्त्री, इनकी मृत्यु ताशकंद में हुई थी, उज्बेकिस्तान में, हाँ विदेश में हुई थी दोस्तों, याद रखिएगा। तो यह किसका है?
यह ध्यान रखेंगे, विजय घाट किसका है? लाल बहादुर शास्त्री जी का है। तो विजय घाट लाल बहादुर शास्त्री का। तो 11 जनवरी 1966 को लाल बहादुर शास्त्री की तत्कालीन सोवियत संघ के ताशकंद में रहस्यमय परिस्थितियों में मृत्यु हो गई थी। वह पाकिस्तान के साथ संधि करने वहां गए हुए थे, वहीं पर इनकी मृत्यु हुई थी। और दोस्तों, महात्मा गांधी राष्ट्रपिता महात्मा गांधी राजघाट यानी दिल्ली में यमुना नदी के किनारे राजघाट में महा, महात्मा गांधी की समाधि स्थल है। गांधी जी की हत्या 30 जनवरी 1948 को हुई थी, याद रखना। और शांतिवन नेहरू जी, पंडित जवाहरलाल नेहरू बहुत शांत स्वभाव के व्यक्तित्व थे, ध्यान रखेंगे दोस्तों। भारत के पहले प्रधानमंत्री यानी स्वतंत्र भारत के पहले प्रधानमंत्री और सबसे ज्यादा समय तक रहने वाले प्रधानमंत्री यानी 1964 में इनकी मृत्यु हुई थी। तो यहां पर शांति वन स्थापित किया। फिर अभय घाट मोरारजी देसाई, दोस्तों ये ऐसे प्रधानमंत्री हैं जो भारत और पाकिस्तान दोनों का सर्वोच्च सम्मान प्राप्त कर चुके हैं और पहले गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री थे दोस्तों। तो यह जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बजाय अन्य दल से थे और भारत का सर्वोच्च सम्मान तथा पाकिस्तान का निशाने पाकिस्तान भी यह हासिल कर चुके हैं। तो अभय घाट याद रखिएगा। चौधरी चरण सिंह किसान दिवस, देखिए किसान घाट, उदय भूमि, यहां पर देखे दिया है ना, किसान घाट, उदय भूमि, महाप्रयाण घाट, तो यह सब जो है आपको याद करना है क्रम से। तो किसान घाट चौधरी चरण सिंह जी का है। तो किसान दिवस आज ही के दिन मनाया जाता है, तो इनका यह समाधि स्थल है। इसी तरह से उदय भूमि के आर नारायणन, के आर नारायणन भारत के राष्ट्रपति रहे हैं दोस्तों। के आर नारायणन, इनको जो है उदय भूमि इनका नाम दिया गया है। यह कह सकते हैं कि भारत के पहले दलित एवं मलयाली राष्ट्रपति थे। इनका जन्म 1920 में केरल के एक छोटे से गांव में हुआ था दोस्तों, और 2005 को army research and referral hospital New Delhi में इनका निधन हुआ था। इसी तरह से अब महाप्रयाण घाट डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का नाम सुना होगा और लगातार दो बार रहने वाले भारत के राष्ट्रपति रहे हैं, बड़े विद्वान व्यक्ति थे। 26 जनवरी 1950 से लेकर उन्नीस सौ बासठ तक भारत के राष्ट्रपति रहे हैं। इन्हें 1962 में भारत रत्न से नवाजा गया था और 1963 में इनका निधन हो गया। तो पटना के बांस घाट के, याद रखिएगा ये कहाँ है, महाप्रयाण घाट कहाँ है, पटना के बांस घाट के महाप्रयाण घाट पर स्थित है। तो ये इनकी समाधि कहाँ है, ये पटना में स्थित है, ये ध्यान रखेंगे। और नारायण घाट गुलजारी लाल नंदा, यह भी राजनीतिक, जब पंडित जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु हुई तो कार्यवाहक, पहले कार्यवाहक प्रधानमंत्री बने थे, याद रखेंगे गुलजारी लाल नंदा। और दो बार ये कार्यवाहक, जब लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु हुई उसके बाद भी, और इनकी इन, इनकी मृत्यु याद रखना दोस्तों, यह सौ वर्ष के होकर के मरे थे, तो सौ वर्ष की उम्र में इनका निधन हुआ था दोस्तों। तो यह इनका जो है जब जन्म हुआ था 1898 को पाकिस्तान में, उस समय सियालकोट पाकिस्तान पंजाब प्रांत में हुआ था, तब तो भारत का हिस्सा था दोस्तों, ध्यान रखेंगे। और इस तरह से इनकी मृत्यु उन्नीस सौ अट्ठानवे में हुई थी, सोचिए सौ साल बाद। तो नारायण घाट इनका याद रखें। इसी तरह से अगला है चैत्रा भूमि, doctor B R Ambedkar, Bhimrao Ambedkar, भारतीय संविधान का पिता कहा जाता है दोस्तों इनको। तो यह भारत यह भारत के संविधान निर्माता डॉक्टर अंबेडकर की समाधि स्थल है। यह स्थान दादर मुंबई में स्थित है। बाबा साहेब इसको चैत्रा भूमि के नाम से जाना जाता है। इसी तरह से कर्म भूमि डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्तित्व, भारत के नौवें राष्ट्रपति थे दोस्तों, 1992 से 97 तक रहे थे और आठवें उपराष्ट्रपति थे। यह भोपाल यानी भोपाल राज्य के मुख्यमंत्री भी रहे थे उन्नीस सौ बावन से छप्पन तक, यानी 56 तक, यह ध्यान रखेंगे दोस्तों। और स्मृति स्थल अटल बिहारी वाजपेयी जी, यह भी हमारे देश के दसवें प्रधानमंत्री थे, तीन बार भारत के प्रधानमंत्री हुए थे, ध्यान रखिएगा दोस्तों। तो इस तरह से यह स्मृति स्थल 2018 में भी जो है पिछले दो वर्ष पहले इनका निधन हुआ था दोस्तों, और राष्ट्रीय स्मृति स्थल पर वाजपेयी जी का अंतिम संस्कार हुआ। तो ये सारे जो है इंपॉर्टेंट स्थल हैं, इन्हें याद रखेंगे। अब बढ़ते हैं, आप लोगों का सेक्शन आ जाता है दोस्तों, जिसमें आप लोग बहुत ही अच्छा उत्तर दे रहे हैं और देखकर बड़ी प्रसन्नता होती है जिस तरह से आप लोग उत्तर दे रहे हैं। निश्चित रूप से मैं यही आशा करता हूं कि आगामी परीक्षाएं आप लोग जरूर क्रैक करेंगे। आज उत्तर देने वालों में है प्रतीक गंदोत्रा, अभिषेक अचवाले, विक्की, आदित्य चैरवाल, सूरज उपाध्याय, ये सब लोग बहुत जल्दी उत्तर दिए हैं। अश्विन प्रभा, ओलेग सैनुंग और शुभम रघुवंशी, स्वैपी सोनू, मिली फिर आज उत्तर दी हैं, और वंदना सैंधव, दीपक बेहरा, गोपाल कृष्ण बेहरा, भक्त ये भी लगातार दे रहे हैं, अपेक्षा खारे, विवेकानंद पारिदा, पूजा कुमारी, नीलम सिंह, अदि कुमार, सुकन्या जेना, ज्ञान रंजन साहू, राजेश कुमार, रिया सोनी, रेहान खान, सोमेंदु, सरबर्था बनर्जी, इतने लोगों ने उत्तर दिया है। कई लोगों ने कमेंट भी किया है। उदय जी के, नक्षत्र शेख गुप्ता कमेंट करने वालों में हैं, नीतीश, जीतू, संजय नेगी और स्वैपी ने भी कमेंट भी किया हुआ है, साथ साथ उत्तर भी दिया है, साथ में कमेंट भी किया है। तो इस तरह से इतने लोगों ने, आशा करता हूं कि आगे और आप लोग ज्यादा से ज्यादा उत्तर देंगे। तो आइए आज पहला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस विश्वविद्यालय के शताब्दी समारोह में डाक टिकट जारी किया है? दिल्ली यूनिवर्सिटी, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय, चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय या डॉक्टर अंबेडकर विश्वविद्यालय। सेकंड क्वेश्चन है, वायु प्रदूषण के कारण यदि जीडीपी के फीसदी के रूप में देखें तो सबसे अधिक आर्थिक नुकसान किस राज्य को हुआ है? उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश या Rajasthan? If we consider the percentage of GDP due to air pollution, which state has suffered the most economic loss? दोस्तों नेक्स्ट है, which university of America has establish a chair on Jainism and Hinduism? तो अमेरिका के किस विश्वविद्यालय में जैन और हिंदू धर्म पर एक पीठ की स्थापना की गई है? California State University, Harvard University, Catholic University of America या येल यूनिवर्सिटी? ये सब अमेरिका की यूनिवर्सिटी हैं दोस्तों, ध्यान रखना। अगला है, which country is the largest buyer of weapons in the world? दुनिया में सबसे ज्यादा हथियार खरीदने वाला देश कौन है? चीन, भारत, अमेरिका या सऊदी अरब? नेक्स्ट क्वेश्चन है, which person of Indian origin has been appointed by Biden as director of presidential speech writing? Gautam Raghavan, Vinay Reddy, Vivek Murthy, Vedant Patel. Next question है, वर्ष 2020 का गोल्डन फुट पुरस्कार किसने जीता? Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Luka Modric या रॉबर्ट लेवांडोव्स्की? बताना है आपको। अगला है, who was chosen as the most favourite player of fan in the single category of ATP award 220? यानी एटीपी अवार्ड 2020 के एकल वर्ग में प्रशंसकों के सबसे पसंदीदा खिलाड़ी किसे चुना गया है? Roger Federer, Rafael Nadal, Novak जोकोविच, Frances Tiafoe. देखना दोस्तों कि यह एटीपी अवार्ड 2020 ये चारों को मिला है, लेकिन अलग-अलग कैटेगरीज में, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, किसान दिवस कब मनाया गया? राष्ट्रीय किसान दिवस या किसान दिवस भी कह सकते हैं। 22 दिसंबर, 23 दिसंबर, 24 दिसंबर या 25 दिसंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और ऑस्ट्रेलिया के 4 टेस्ट मैचों की श्रृंखला में से किस टेस्ट को बॉक्सिंग डे टेस्ट कहा गया है? प्रथम टेस्ट को, द्वितीय टेस्ट को, तृतीय या चतुर्थ टेस्ट को। नेक्स्ट है लास्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? वीरभूमि राजीव गांधी, राजघाट महात्मा गांधी, उदय भूमि बाबू जगजीवन राम, किसान घाट चौधरी चरण सिंह। तो इन्हीं में से आपको उत्तर देना है और शीघ्र उत्तर देना है। आशा करता हूं कि आज का भी वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा और अगर दोस्तों अच्छा लगे तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और दोस्तों को भी बताना ना भूलें। Thank you दोस्तों।